सब तो पहला मैं साराना निगा सवाक्त करती हैं पंजाब स्कूल सिख्या बोर्ड NSQF वल्लो चाल रही मुहीन कित्ता मुही दी मैं गिन्नी रानी ब्यूटी आड वेलनस सरकारी सीनियर सेकंडरी स्कूल बाल्यावाली कन्या जीला बढ़िंडा विके सेवा कर रही हैं आज अपना टॉपिक श्रीरक दिख सवारना है एहे लेवल त्री दी यूनिट वन दा टॉपिक है इस विच अपना आज जानागे की श्रीरक दिखनों किस तरह सवारना चाहिदा है अथे दिख सवारन देली किन्ना गल्ला दा जरूर त्यान रखना चाहिदा है हाँ जी हून आपना शुडू करते हैं श्रीरक दिख किद्दा सवारनी है जदो कोई गाग अपनी कूल आन्दा है उन्ना दे वाला दी संबाल उन्ना दी चमडी दी संबाल उन्ना दे नोहा दी संबाल बारे अपा सला दिन दे हां इस तो ही अपने किता मुख्य दिख दा परवाव उन्ना ते पैन्दा है और अपने दिखनों हमेशा अकर्षक बना के रखना चाहिएदा है क्योंकि गाहक तो अड़ेगुल सुन्दर बना ले आंदा है अते गाहक यह सोचदा है कि मैं भी अथिया के सुन्दर बना अगर आपा यह सुन्दर नहीं बने हो आगे गाहक भी यह सुचेगा कि यह मिन्नू की सुन्दर बनाएगा श्रीरक बंतर श्रीरक बंतर एक व्यक्ति दी शक्षियत अते दिख दा पता लगदा है श्रीरक दिख तो इस करके अपने श्रीरक दिख है ओ अपने पहरावे तो उबरदी है जो अपना पाया, किस तरह दा पाया, किनना सोना लग रहा है, जो अपना श्रीरक तांचा है, उसे उपर, जो भी अपनी दिखनों वदिया बनान लई, अपनिया वशेश्टायानों उबारन लई, पानिया ते अपनिया कमियानों चुपान लई, ओ श्रीरक बंतर दा एक हिस् श्रीरक बंतर विच और तदे मर्द दा पींजर अलग लग हुंदा है और तदे श्रीरक बंतर दिया पांच परमुख किस माहन ये दे विच आवरतन गलास जिसनों की रेद कड़ी आवर गलास श्रीरक बंतर विक्या जानदा है तिकोनी श्रीरक बंतर पतली श्रीरक बंतर आयत श्रीरक बंतर ते गूलाकार श्रीरक बंतर जिद्दा की आपा तस्वीर विच दिखा आया है हाँ जी पहला सब तो पहला आवर ग्लास ए आवर ग्लास जड़ी श्रीरक बंतर है रेत कड़ी यहे औरता दी सब तो उत्तम वाली की सम्मनी जांदी है इस दे विच जो और तदी श्रीरक बंतर होंदी है बहुत ही अकर्शन होंदी है इस दे विच उदा ताड़ बहुत ही अकर्शिक लगदा है और ए वाली जो श्रीरक बंतर है ए सबनों बहुत पसांदा आंदी है इससे करके हर कोई यह चांदा है कि मेरी वी आवर गलास बंतर, श्रीरक बंतर होवे नमबर दो, ती कोनी श्रीरक बंतर ती कोनी श्रीरक बंतर विच कमर पतली हुन्दी है श्रीर दा उपरला हिसा, हेडले हिसे तो छोटा हुन्द है श्रीर दे मोटे कुल्या दे अनपात विच छोटे हुन देहान एदे विच कमर पतली हून करकी तराश्य होया श्रीर हून करकी एवी किसम तेको उन्नी किसम श्रीरक बंतर दी अच्छी किसम मननी जन्दी है पतली श्रीरक बंतर पतली जिद्दा की नाम तो ही पता लगदा है बिल्कुल पतले जे हुना एवी श्रीरक बंतर दे विच काट चोडे मोटे हुन दिया समतल शतिया हुन दिया अन्नरदार दित कमर हुन दिया काट चोडे कुल्य हुन दिया एवी श्रीरक दा हेडला पाग ह यह बिल्कुल सम्तल हुंदा है यह भी काफी लड़कियां जा औरता नो किसम पसांद है नंबर चार वाली किया अपने कोल आईताकार श्रीरक बंतर यह दे विच्छ मोड्यां दी रेखा है गिया यह सिद्धी हुंदी है कोलियां दी चुड़ाई मुड्यां दे ब्राबर हुंदी है पसलियां दा पिंचर बिल्कुल सिद्धा हुंदा है जिद्धा की आईताकार हुंदा है और जड़ी कमर हुन दिया ए अन्यदारित हुन दिया मिन्स एदा कोई अकारनी हुन दा सही तरीके नाल और जड़ा ताड़ा ए जादा उस्ताना हुएगा जाँ फिर जादा छोटा भी हो सकता है नंबर पांच ते गोलाकार श्रीरक बंतर ए गोलाकार जिद्ना की अपनों नाम तो यह पता लगदा है जो गोल में टोल ज़े हुन दे है उन्ना नो गोलाकार श्रीरक बंतर क्या जण दे है जो मोटे हुन दे है इनना ते पेट दे को लो चर्बी जमा हुन दिया अर इनना द AUSTANA तो, मतलब दर मैनe आनच छे अकार तो लगए जड़ा ताड हुन्दा ये वड़्डा हुन्दा मुड़े तो खुल्ले हगी है ये छोटी हुन्दिा जडिया लत्ता ये कैरिया हुन्दिया तो श्रीर हेटला पाग चोड़ा हुन्दा है एदे विच वी जो कमर अनुनिर्धारित हुंदी है मतलब जिन्नी कमर हार कोई चानदा ओन्नी नहीं हुंदी एदे विच एन्ना दी कमर जादे मूटी हुंदी है इस गोला का श्रीरक बनता नू एपल बोडी भी क्या हा चानदा है नीजी दिख, नीजी दिख दा त्य seventinder रावा है गया यो नीजी दिख दे वीचे शामिल हुंदा है एक टो कि सीमत ने ये दे वीच बोग। सारीया चीच्चा आंदियां नीजी दिख दे विचे ये ये विचे अपनी सज्लिंस चालवत भी आंदिया इस करके जो नीजी दिख है उन्नों सवारना चाही भी नाम तो इस पश्ट हुन्द है श्रीरक पाशा संचार दा ओ माधियम है जिस विच श्रीरक पाशा उचारन तो बिना संचार दा माधियम है जिस राही व्यक्ति अपने पावा दा बिना बोल के संकीत करद है बहुत सारे संकेत जमें बैठन नाल, खलोन दे तरीके नाल, शरीरक हाप आव चेरे दे हाप आव नाल, अखा नाल अखा मिलोना आदी, इस शरीरक पाशा धीक परवाशित कर दिया। श्रीरक पाशा भी निजी दिख देतना बहुत ही जरूरी है इनु अपनी श्रीरक पाशा नू अच्छा रखना भी जरूरी है इस दिन आली अपनी खूबसूरती तंदरुस्ती दा भी पता लगदा है श्रीरक मुद्रा श्रीरक मुद्रा जिद्दा की अपनो पता है खड़े हो उन्दा बैठन दा वदिया तरीका हो उन्दा ओ जड़ा श्रीरक मुद्रा है जिद्दा आपा किस तरह खड़े होना है किस तरह बैठना है किस तरह दी चंगी मुद्रा है किस तरह दी माडी मुद् एक चंगी मुद्रा जिदे विचो बिलकुल सिद्धा कड़ा है वो चंगी मुद्रा है जेडी की आपनो अबनाने चाहे दिया इह मोड्या तो उपर होने चाहे दिया अपने श्रेड्र उपर वालनो पहलाना चाहे दा चातियां सामने उब्रियां होनिया चाहिदियां हाना ते जीता कि आपा खड़े हो ये रीड़ दी हड़ी बिल्कुल सिद्धी होने चाहिदिया मुड़ी नी होने चाहिदि अगर ये मुड़ी हो ये ता ये माड़ी मुद्रा और पेट नो अंदर खिचके रखना चाहिदा है ये सिद्धा दिसे तहां जो पेट बार भी ने निकले होना चाहिदा और अपने गोड़े नो थोड़ी लचक दो ते पेरा नो सीद्धा विच रखना चाहिदा है और अपने बैठन दी मुद्रा गिद्धा होने चाहिदा है बैठन लगए वी आपनो एद्दाइ जो कि अपने खड़े हों दिया मुदरा एद्दाइ आपनो बैठन दी मुदरा है जिनके अपनी पीठनो सिधा रखना चाहिएदा है और पैरा दे तले पूरी तरह फास्थे ठीके होने चाहिदी हन और अपनो कदे वी पाहा दिलतानों क रोज करके नहीं बैठना चाहिए दा और श्रीरक मुद्रा विच अपने होर की आन्दा है गा श्रीरक मुद्रा विच अपने एक अख्षा दा संपरक, अख्षा संपरक तो यह समझे जानने आपा की मतलबा, जुए इक व्यक्ति उन्दा है दा तूचे व्यक्ति देना लो अ प्रवावा उसक्रात्मक पवे सामने वाले थे अगर आप मुस्क्रान देने उन्हों पहला ही बतला गजेगा इन्हों कोई खुशी नहीं मिली होई मिलके और एसे दिनाल अपने चेरे दे हापा पतलाग है जदगी अंपा जियों मुस्क्रागे नहीं मिल रही ताँ अपने मोदे उदासिया गुसा डर रा जा हरानिया जा खुशी इतोई अपने पतलाग जेगा वी ओ किस तरह था व्यक्ति है इस करके जदो वी आप अपने हापाव खुल्ले होने चाहिए अपने श्रीर नू दूसरे वाल सिद्धा रखना चाहिए एद्धाने की अपना श्रीर अंदर नू मुड़या होवे अपने हाथा नू खुल्ला रखो ठीक है इससे दरा जदवी किसे वक्ति में मिल देया उनू मुस्करा के अच्छे तरह मिलो ता जो अपना सक्रातमक पर वाव पवे सामने वाले थे निजी साफ सफाई जदा की नाम तो इपता लगदा है निजी साफ सफाई है जिद अपने सेहत नो बनाई रखना बिमारियां नो फैलन तो रोकन विच मदद करती है निजी सफाई दा मतलब है कि अपने साफ साफ रखना साफ तोड़ती ही पता लगदा निजी साफ सफाई निजी मतलब अपने आप दी साफ सफाई साफ सफाई रखना निजी साफ सफाई कितना रख देंगिया अपना रोज नो होना जेवो पूरश्या ओ शेव करन दिन पार दे कमा दे तुराना तान की तास्गी बनी रवे नमे गाकानू सेवा परदान करों तो पहला अपने हाथ तो लेने चाहिए दिया बाथरों जान तो पिच्चों अपने हाथ तो लेने चाहिए दिया अपने यह कच्छा वीचे गांदनाशक जांपस नारोक करन वाले परदार्थ दिया, अपनों वर्तो करने चाहिए दिया है अपने दंदा दे डिली ब्रश करना चाहिए दिया है जा अगर अपने मुचों समयला दिया ता अपनों माथ बाउश, वाश जा टौफी, कोई मिन्ट वगएरा दी जा मतलब पुदिन्य दी तौफी अपने मुचरा खलानी चाहिए दिया एजे नाल भी अपने मुचों दुर्गंद नहीं आएगी यह निची सावसवाई है यह बहुत जुरूरी है अपने श्रीर देवासी और अपने वालानों हफते विच दोवर्तो लेना चाहिए है और अच्छे शैंपू दे वर्तो गरनी चाहिए है अप अपने श्रीर दी सबाल ले अपनों मॉस्ट्र राइज फेशियल करवालाना चाहिए अवाला दे विच अपनों तेल शैंपू डिशर दी वर्तो करनी चाहिए है और अपने नोहानों साफ रखना चाहिए है क्योंकि कटे ओए नोह हुन देह गया यह थोड़े खुर्द्रे हो जांदे ऐस करके नोह कट्पंतो बाद हमीशा रेती फेदनी चाहिए है कदे भी एद्दा ना होवे क्या परेती ने फेरी उन आखुन अपने जो नोहान थोड़े थोड़े खुर्द्रे रहनगे और अपने हत्था पैरानों हर रोज मॉस्चुराइज करना चाहिए है त है इस तो अपनों पहला ही समझ गे होंगे तुसी कि यह दा अर्थ की है ए अजिता नेगा नेजी सज्ज सजावट यह प्राचिन समय तो बहुत समय तो चल ले आ रहे है कोई वी असेसरी या कोई गयाना अजिदी अपा वर्तो विर्दी है सब तो पहला था कि यह अपने न प्रेस कित्ते होने चाहिँ धिया ज़्यादा पढ़की लगा पहरावा अपनों नाई पाना चाहिदा कपड़े वiva यह पहराव पहना चाहिदा जिन्ना दे विच आपा राम दाइक dapat मैसूस हो इ gay चैक्पडे पाले बाद विचच अपना इम बहुत ही कार यह तंग हो रहे आपकेते जाके अच्छा नहीं फील करांगे फिरतां इससे करके अपनू कपड़ा जो प्यांद आपना पहरावा वह बहुत छोटा भी नहीं होना चाईदा बहुत खुला भी नहीं होना चाईदा उता कलर भी अच्छा होना चाईदा है ता जो आपा उनों पागे अच्छा महसूस करिये और सामने वाला भी अपने नाल अच्छे तरह अपनों देख के रह सके एद्दा नेगे के अपने कपड़े या अपा कोई छोटे पाले तो सामने अले नों भी अच्छे नहीं लगनेगे और जड़ी अपनी सुंदर्ता माहिर हुन देख गया उनना देवर्दी आ वर्दी मतलब जो उनना नों यूनिफॉम लगया अगर उनना दे सैलोन विच कोई उनिफॉम लगया तो उनना नों वो उनिफॉम पाना जुरूरी बंद है अपनों अपने अंदरोने कपड़े रोज बदलने चाहिए दिया रखना चाहिए दा कि कोई भी अपना अंदर गार्मेंट नहीं दिखना चाहिए दा ता जो गाहक दी निंगा पवे ता उन्हों अच्छा न लगे जिद्दां कि अपना पेट दिख रहे है जा अपने कपड़े या सज समगरी या जमें गयाने सकार्फ बेल्ट टाई ये बिलकुल सदा अरणों ने चाहिए दिया पर दिल किश्वी भी होन दिल कश्वी होन दिलनों खिच्चा जो और जुराबा आदी ये मैच करके पानिया चाहिए दिया हन ये बार भी ने दिखनिया अपनी और एदा कि अपा कई कंटे खड़ना होन दा है काम गरना इस करके उच्ची हेल भी नहीं पानी चाहिए दि और गर्मिया विच पैरानों पसीनना आजन दा है इस देले जो दो जीस व्यक्ति दे भी पैरान विच पसीनना आन दा है बदबू आन दी है उन्हों अपन जुत्ते पैनन टाइम अपने जुत्तियां दे विच पाउडर छिड़क लेना चाहिए अपना हे स्टाइल वी वदिया बनाना चाहिए वदिया हे स्टाइल ते साजसे जावट वी कम वाली थाते जुरूरी है क्योंकि अपने वाल छे तो आठा हफतें पिच्चों जान हर चार हफतें दे पिच्चों अपने वाला नो जूरूर काट लेना चाहिए है इनना विच उनना दे वाला दी काट ताज़ की दीखेगी और पता लगेगा कि ये हे वदिया कटिंग है और अपने चिठ्टे वाला नो लिकों दे लेई कोई अच्छा कलर कर लेना चाहिए ता ता जो हो गागनो बुरे ना लगन, मेकप सज सजाबत दा मत पूर्ण हिस्सा है, क्योंकि मेकप मेकप दे ना ले, आपका किताब मुखी दे देख्कर्शन बन सक्दी है, इस करके मेकप भी बस लाइट होना चाहिदे है, अपने नक्षेयां दे सावनाल होना चाहिदे है, चुपा दिन्दा है, इस करकी निजी साजस जजावट है, बहुत जरूरी है, इसनों हर व्यक्तिनों अपने उते लग्गू गरना चाहिदा है, तनाओ ते काबू, तनाओ, जिद्धा की नाम तो भी पता लगदा, तनाओ, तनाओ किसे तरादा भी हो सकदा है, एहे मानसिक त तोरती भी तनाओ हो सकदा है, श्रीरक तोरती भी हो सकदा है, तनाओ किसे व्यक्तिली अच्छा नहीं है, जिदो तनाओ होंदा है, ओस्दे नल कई बिमारियां जनम लंदियां, अपने श्रीरनों नुकसान पांदियां, इस करकी अपनों अपने तनाओ ते काबू पाना च चाहिदा मतलब नाम सिम्रन जरूर करना चाहिदा है ठोड़ी अच्छि हून लग दिया तो अपना श्रेल भी तनाव तो रहे तूंद पर आपनो अराम महसूस होंते है अपनू सोना टाइम ते चाहिदा स्वेरे जगना भी टाइम ते चाहिदा और अपना खाने नू भी निश्चित कर लो ते खाना निश्चित समय ते खाना चाहिदा ना कि पुख है नहीं तपा खा लिया, जदो पूख लगिया, उन्हों रोगिया रख लिया, ठेक है, कुदरत नाल रोजाना संपर्क करना चाहिदा है, सब तो important गल लगिया, सब तो महतबून गल, संजम रखना, बहुत जरूरी है, आपनों सहर चीज़ दे संजम रखना चाहिदा है, संजम नाल ख शीरक दिमागी तनावत अपनों राहत मिल दी है, और जरूरी जरूरत दे उन्सार अपनों अराम कर लेना चाहिदा, नीद लेने चाहिदा है, ता जो दिन पर दी थकावट उतर सकी, ते नीद ने नाल अपने नवे सेल बन दिया, जिदे नाल अपना शीर तरों ताजा हु वे अराम कर लेना चाहिदा है, अराम लई तुसी कोई फिलम भी वेख सकती हूँ, अगर अपनों नीद नहीं आरी, अपना रलेक्स फिल करना, ता अपनों की करना, फिलम देख लने चाहिदी है, पुस्तका बढ़ लने चाहिदी है, और अपने मित्रानों मिल लना चाहिद प्रवारन गल बात करने चाईदी है अगर एदना तूसी करोगे ता तूसी अराम भी मेहसूस करोगे हफता बार वे चुटिया उन्स तो सैरते जाबन न्यारे चाईदा आपनों सलान न छुटिया उन्स दिया तो कि दरे हुद्माना चाईदा है एदेनल भी तना दूर हुंद है तना उनु दूर कर अंदरे रोजाना कसरत कर लेने चाहिदी है एदेनल खुशी दिया पावना वद्धिया हन कसरत भी वदिया तना उतो मुक्त होन लई वदिया साधन है तना उतो मुक्त होन लई आपनों यह सब चिछा कर लेनिया चाहिए दिया हाना समेदि सुचजी वर्तो means आपनों समेदि किस तरा हम वर्तो करनी चाहिए जो भी करनी या ओव सई वर्तो होनी चाहिए इसली जएड़ा हमा अपना समा है गया वापिस नियान दा एस करके अपनों समेदी सही वर्तु गरनी चाहिए था जो अपने लेई लाब दाइक होवी और अपनी मेहंत नाल हर काम करना चाहिए है जो समेदा परबंदर अपनों सही तरिक्के नल कर लेना चाहिए हर काम नों अपने अपने ताइम दे नाल बांड ले और इस करके अपनुकि आपानों इनना काम भी निकलारना चाहिए natuurlijk कि जड़ा बाच समले ही न, हर कामनों सीमत त्रिक्के नल कर लाना चाहिए था, ताँ जो ओ ताइम लाल अपना पूरा हो सगे, कामनों सही निप्टों दे लई, अपने काफी समा भी बाच जावे, बाद विच, एसले कामनों एस त्रिक्के नल निटाओ, कि अपने कोई थोड बुटता समा भच जे लास्ट विच, समेधी सुचिची वर्तों लेई सब तो जरूरी की है, ए तुसी दिन दे वी कमा दी स्वेरे सुची बना लने चाहिए थी है, ताँ जो सारे दिन अपा नू यादर वे केडा काम कद करना है, केडा पहलना करना है, केडा बाद विच कर फिर ता सारा बैलंस खराब हो जेगा, एस करके अपनों जो भी कमदी अपा सुची बनाई है, उन्ना नू जो अपना जगिन्नी बनाओ, कि अपनों पूरे कर सकांगे, ते उन्ने ही समेधी विच कर सकांगे, समेधी गल्त वर्तों कदे भी नी करने चाहिए थी, पहला अपना काम निप्टा के फिर दूचे नू करना चाहिए है, समेधी सो जिच्ची वर्तों दे लई, तो अन्नों अपने काम दे परती किंद्रित होना चाहिए है, समा, समा क्योंकि समा अगर एक वारी बीत गया, वो वापिस नहीं आएगा, एस करके समेधी नू हमेशा अच्छे टाम ना परतो, ता जो आनले टाइम विच्वी ओ, अपने लेई लाबदाईक सिद्ध हो सके, समपर्क, समपर्क नू राप्ता भी केंदे हैं, समपर्क दा अर्थ है कि दूचे नल अपने सबंद स्तापित गरना, अपने दूचे नल गालबात करना, इस सबंद व आपसी समझते पसांदरा ही काईम कित्ती जा सकती है, इस दे नल अपने चंगे राप्ते दे संकीत मिल देया, किद्धा मिल देया संकीत, अपने श्रीरक पाशा दे नल, अपने हाप पामा दे नल, अपने हिल चूल दे नल, अपने बोल चाल दे नल, अपने अवाज दी सू सब्सक्राइब निर्परगर्दी कि अपको, कि अपने खाय में सबस्त मिज 라는 सब्सक्राइब पने गालबाद नों आपको आपिringsान अच्छी वर्त नीच उजे सुन देया ता ओ अपनों बहुत वधिया रखने चाहिए दिया ता जो सामने वले नू अच्छे शब्द भी लगन ते सोकी समझाजी ते ओ अपनों साफ साफ समझ सके ते अपनी आवाज दी सुर्गिद्धा दी होनी चाहिए दिया जदो भी अपनी अपने सामने है थे हापा वह बहुत ही अच्छे होने चाहिए दिया उस तो यह ऑवाज से सुर्दी भी जच्जमध कर लेगा इस करके अपनों अपने अवाज से सुर्णों बहुत ही वधिया रखना चाहिए अगर आप फोन थे हां ता फोन करते माली मुस्करा के गल करनी चाहिए थे हैं जो भी आपा बोलना चानने है जो भी समा उब भोल दें फिर उनुम पुछना चाहिदा है कि मैं ता डिल की कर सकता है जा की कर सकती है है अपने सब ही संचारता जो भी सादर मंदिया अपने उचारन दे सूर्टों ही पता लग दें इस करके अपनी अवाज नो बहुत मिठी सुरिली रखो ता जो अपना ये अवाज दे प्रवाम दे नाली गाहक खुश हो सके दिल्चस्पी अपनो अपने गाहक दे विचो दिल्चस्पी लाने चाहिदी है कदे भी एदध ना होवे कि अपनो कुछ प्रेशन पुछ रहे हैगा अपनो दिल्चस्पी नहीं लहरे अपनो गलिनी कर रहे उदे बलतियानी नहीं कर रहे फिर अपने सालोन ते वापस नहीं आईगा एद्धा ही अपनी जिंदगी दे विच है कि कदे भी अपा जी सामने वाले दी गलबात दे विच कदे नहीं दिलचस्पी लवांगे ता ओ अपनल दुबार तो गलबात नहीं गरेगा विच्वाश ते खुला पन वदानली वहान क्रोस किते बिना ते खुली मुदरा अपनोंनी चाहिए अपनु धेन लगई हर कोई रिकावटा दूर हुन दिया अपना प्रोश साबनागी रखना चाहिएदा अपनों मुस्करागी रणा चाहिएदा है और दूसने संपर्क बनों देना लई उसना नजर मिला के गल करनी चाहिएदी है इसलिए तुसी गाहाग ना रापता काईम कर सकती हो अच्छा रापता होवेगा गाहग भी अपने विचे दिलच पील आएगा गाहग भीचे दिलच पील हमाजी और दोज्चे अintéग गल सुनो पहला तुसी गाहग भी पुरी गल सुनने चाहिए था नो एनी गाहग भी पहला तुसी अपने गल रखन लगजो एस करके उन्हों ए पसांद नहीं होगा पहला तुसी और हमनाल गाहक दी पूरी गाल सुनो जे कोई गाल साफ नहीं है ता नुश पस्ट नहीं हुई ता तुसी उन्हों कोई गाल दुबारा बोलन लेको हो कि मैंनू ए गाल समझ नहीं आई है तोसी ज़दो चंगेस रोता बन जाओगे ता गाहक दी आगी गारनी त्याना शुनोगे ते समझ भी जाओगे और आपनू हूर्गी करना चाहिदा है कि एक सारता अपनलाओनी चाहिदी है आपनू एक का रखना चाहिदा है हर एक गाक दूझे न लो वक्रा हुन्दा है कुछ गाक जो चौन देया ओहो उस पर तिशपष्ट हुन देया कईया दे सबा उस शाही ते गरम भी हुन देया कुछ हमेशा चिजग दे रहन देया गरम सबा दे गाक नो शांत करन दा एहू तरीक है कि उन्ना दी हर गलना सैमत हो जो फिर उन्ना नो पुछो कि असी तो अडले की कर सकतेया तो अन्नो केडी सर्विस पसांद है केडी सर्विस तो अन्नो असी हुन प्रवाइड गरिये जिद्दा गाक तो अन्नो कवे उद्दा तुसी मान लो गल एदे नाल एक सूर्ता नाल अपनों दे नाल एक सूर्ता अपनों दे नाल अपनों घाक नाल हमेशा अच्छा बिहेव रहेगा जो गरम सुबाव अले हागिया उन्ना नू भी अच्छा लगेगा एस तर के अपने एक सूर्ता बनागी रखो न्यातिकता संपर्क बनान विच न्यातिकता दा बहुत वड़ा हाथ है न्यातिकता अपने दे विच न्यातिकता विच चंगा आचरन होना चाहिदा है योग विवहार होना चाहिदा है सबंदा दे कोशल होना चाहिदा है अपने कित्ता मुखी पाखनों समझन दे सिदात होने चाहिदे हाना और अपनों अपने कित्ता मुखी जिंदिगे विच सदाचार होना चाहिदा है अपनों दुझे दे नाल विवहार अच्छा गरना चाहिदा है दुझे प्रती सिदकार होना चाहिदा अपने विच करी होने चाहिए है इसे त covari आप आपना अच्छा संपरक काइम कर सकांगे। अपने न्यात정क आदे वीच अच्छे गुन होने चाहिए हैं अपनों स्वेया संबाल होनी चाहिए अपने दे allow सुन्दरत अदे तंदुरुस्ती सलाकार वजो तो अनों संभालक वजो विख्या जानता है जे तुसी असल अर्था विच दुजिया ले मददकार साबित होना चांदे है ता एही भी जुरूरी है कि तुसी अपनी संभालवी ठीक तरा करो नेक अपनी नियत होनी चाहिदी है तो अड़ी नेक नियत दे काईम रहनते ही जुरूरी है कि तुजिया आपस दे विच जा किसे परती अपनी नियत नों नेक रखो उदारंद दे तोरते जिद्दां की जिस उतपाद विच तो अड़ा विश्वाश नहीं है तुसी सिर्फ विच्चन दे मकसद नाली वर्त देओ एह अन्यतिकता है जिदों की तानू पता है एवली चीज गाग दे चमडी नों सूट नहीं करेगी परता नों ये असी उनों ए सर्विस दे दिये अपनी चीज भी खतम हो जाएगी पैसे आचन गे ए अच्छी नियतिकता नहीं है गाग नों ओही परवाइड गरो जो उनों सूट करेगी उनों अच्छी नियतिकता नाल अच्छी नियत दे नाल देखना चाहिएदा है इसे तरह जी गाहक दे पहले हेर कट बरे गुरा बोल दनेयों तुसी जाँ ओदे अपने सह करमिय अदे उजारा नूचरोन वगेरा हो जान दे था डितों तुसी उनना नूचरान दी कोशिश करद ये अन्मैतिकता काम गर दे होई सैलों दिया नितियां अदे सर्विस दिय केमता नो त्यान विच रखना बहुत लाजमी है अक्तियार अपनी निजी समस्यामा गाहक ला सांजिया करन तो हमेशा गुरेज करना चाहिदे है अपनी कोई भी निजी समस्या है कोई भी गाला ओ गाहक देनल कदे भी शियर नहीं गरनी चाहिदी जेकर गाहक तो अनो कोई गल्ला दास्तन दा है ता ओ गल्ला नो किसे होर नो दासके कदे भी उदा विश्वाश नहीं तोड़ना चाहिदा है अपने या कित्ता मुखी सुवामा ते मेवारा नो काईम रखना सिखो संचार अपना तो अड़ी जिम्मेवारी ते नेतिक विवार गाहक ते सहकर्मिया ते नाल चंगी गल्ला दाही चल गदा है अगर तुसी अपने गाहक नाल जिम्मेवारी नाल नेतिक विवार करूँगे ते जिम्मेवारी नो समझोगे एदे नाल बहुत ही वधियत आड़े से कर्मिया ते गहका ते प्रवाप पईवेगा इस तरह तो आड़ी गलबा सिद्धी तेश पष्ट हो जाने चाहिए दिया गिया इससे गहर के अपने तोनों का साथिया तो सब्तों मत पुन अपने आप तों जेड़ा सिद्कार मिलता है एदे नाल अपने वधन दी हल्ला शेरी मिलती है इससे गहर के अपनों हमेश्या सब्दा सिद्कार गरना चाहिए अपने आप्दा भी सिद्कार करो आजी ए अपने लेवल तिन दा यूनिट इक दा शैशन शिर्टक देख सवारना सी इस दे विच बहुत जरूर जरूरी गलना सी ओ मैं तादे नाल सांजियां कितिया हान आजी तान वाद झाल झाल